अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके नमस्का प्रभासाची निउज नेट्रोग देख रहा है आप मैं आपके साथ पड़ोती वारी हम मौजूद है गोरगपुल महानगर में चुकी आठ माई का जो दिन होता है वो वर्ल थैलिसीमिया डे के रूपे में मनाया जाता है और थैलिसीमिया है क्या और उसके लच्छा सब्सक्राइब की इस दिजीज सब्सक्राइब और छल्पॉजट आपाउंस भारोल थैलिसीमिया है यह। वारे बात पर लेकिन विर्फी तेलिसीमिया इस तरह के डिजीज है ये ब्लट के संबंदी डिजीज है और कंजिनेटल डिजीज है और बेस्किली इन तरह का इफेक्ट पड़ता है बोली करना संक्रम जो है तेजी से फ्याय संक्रमित उससे काभी प्रवावीत हो रहे तो सर्व क्या मतलब मेडिकल साइंस ऐसा क्या उपाय करें या तमाम डॉक्तर व्याय करें कि इस पर आसानी से और जल्दी और खांग कर लिया जहाए कोरोना पर देखिए, सबसे बढ़ी बात है कि करोना आज की टारिक में पैंडेमिक बना हुआ है, इसके पीछे इन्वीजिबल इंसान, सारे इन्वीजिबल इंसान के जिम्मधारी है, कि वो हेल्ठ सेक्टर का एक अच्छा अवर्नेश जनकारी हो, अपने परसनालटी, अपने बीहेवि अपने चैया के और आएगी और वह मारे किसी आजपास पुरोश the चलि कि आपने सरी को कि सब्षक्राइब को जरूर नुकसान नśli न fazem पहुंचा थे या शोसल नुक्सान पहुंचा थे या किसी परीया के अपने सबेर्स नालटी निदर अपने है आपको आदर डालना पड़ेगा कि मास लगाना है, आपको आदर डालना पड़ेगा कि आप सोसल डिस्टेंशी मिंटेन करना पड़ेगा, आपको आदर डालना पड़ेगा ओपन एटमास्फियर में रहना पड़ेगा, आपको आदर डालना पड़ेगा कि कम से कम आद चीजों को अवरनेस हो और दिजीज के बारे में थोड़ा जनकारी रखना बहुत जरूरी है और फोस्ट एड यदि पहली टीटमेंट फोस्ट एड यदि प्रॉपर तरीके से हो गया तक करोना में जो लच्छन आते हैं जैसे करोना का लच्छन आता है यहां लंग के प्रापनों हो ज कर दिया गया तो आप निश्यत तोड़ में आप इस तरी कंप्लिकेशन में नहीं जाएंगे यह बात बहुत ज़रूरी है समाज को समझना अपनी आदत में चेंजिज लाना अपने बिएबिर करने चेंज लाना यह बहुत इंपोर्टेंट है यदि यह चेंजज आ गया है ह हर घर में हर आदमी इस पारे में संकारी ले लिया और समझ गया इस बात को तो मैं चानता हूं मैं जानता हूं करोना फिर जड़ से खतम हो जाएगा चुक्ति इस अधर जो करोना है तमाम डॉप्टर्स लूंप को भी प्रभावित किया है कही न कहीं जतने डॉप्तर हैं अपने पूरे हम लोग ignorance अभी तो करोना के बारे में हम लोग समझनी के कोशिस नहीं कर रहे हैं सबसे जरूरी कि हर आदिमी इस बारे में समझे इसे मजात न मना इसे समझे करोना पका इसकी साइक्ल ब्रेकड़ाउं कर जाएगे और यह साइकल ब्रेक्ड़ ब्रेकडाउन करने में हर आदमी को योगदान होना चाहिए जेसे साइकल ब्रेक्डाउन करेगे रेट कम हो जाएगे प्रपर तरीके से समझ गए जाइब तो यह चीजों की जरूवत परसुनार्टी में चांजें इन चीजों की जरूवत नहीं पड़ेगे पहला ठीकमेंट बहुत अच्छा होना चाहिए जिसे लंग के अंदर डैमेज नहीं होगा और आप बच जाएंगे रिकवर कर जाएंगे और किसी पेनी क्राइसिस की जरूवत नहीं पड़ेगे सर एक प्रकरण बार बार सामने आभी रहा है कि जैसे कई डॉक्टर्स का कहना है कि आप आड़ी की जिस्टी स्केन कराएंगे तो सर उसकी थोड़ी सी जानकारी हमारे तमाम दर्सकों को आपके मातें से आपको ये दिए आपके कोई लिंक आदमी लिंक मतब कुछी आदमी को कोविट से स्ट्रक्टेड हुआ और आज पास में आपके आया और आपको भी थोड़ा बहुत लच्छन दिख रहा है तो आप पेनिक होके सिटी स्केन कराने के पीछे ना भागे प्लीज सिटी स्केन भागे आप सिंपल सी फोस्ट है जो टीटमेंट का बहला टीटमेंट के पहली पहलो होती है वो प्रॉपर तरीके से फॉलो कर दिये तो आपका 80% से 90% प्रॉब्लम खतम हो जाएगा बाकी यह दी आप तोड़ा प्रोग्रेशिव नीचे ते सिंपल एक्सरे करके आप भी देख सकते हो सिंपल ब्लड जाज से पता चल जाएगा थर्ड वोड में सिटी ती स्केन से पहले बहुत सारे पिरोगेशर होता है आप पर से फ dif Y puedo कर रहा देा करए आप पहले आपना अपना कर पहला कंशन करता q यह city scan complication का status आपको panic attack को बढ़ा देता है और cancer तो बढ़ाता ही, cancer जो से x-ray है, x-ray raise हमेशा हानिकारक होता है, और x-ray raise हानिकारक होता है, over exposure x-ray हानिकारक होता है, यह clear cut है, तो आप इसके तरह मोटिवेट नहीं करके, आप दूसरा direction में मोटिवेट करें, तो जादे बेटर आ करते हैं, तो मैं चाहता हूं कि आपके माध्यम से लोगों तो पता चले कि कैसे जागरुपता को फैलाया जाए और किस तरीके से इस chain को तोड़के, जो है एक नई जो लहर, खुशी की लहर आनी चाहिए, वो कैसे व्यात्तों इस पूरे समाज में, देखे, पूरे समाज को इस बात को समझना पड़ेगा, कि पूरे समाज में करोना आचुका है, करोना वाइरस है, बहुत सारे लोग तो यहीं हमान दे करोना वाइरस है, पहले तो यह बात अपने दिमाग में करोना वाइरस है, और इंसान के तुरू इंसान को फैला, पहले दिमाग में आपको करेंगे अपना मास लगाने के एक टेंदन्सी आदत ब्याइवियर आप लगा लें तो 80-90 परसेंट प्राब्लम खतम हो जाएगे और दूसरा सोसल डिसेंशी तोड़ी सी मंदें करें दूसरी प्राब्लम खतम हो तीसरी बात है कि आपको आपको थोड़ा समझना पड़ेगा कि हमको ख्याल अच्छर आ रहा है क्या वो पहली कॉंसर्स लेबल पर अपनी कॉंसर्स लेबल प्रोंस्ट एड ट्रीटमेंट ले लिया तो मुझे नहीं लगता है कि आप कॉंप्लिकेट करके आर्मन आपको फेलोड़ा जाएंगे सर अंतिम की इसमें योग और टाड़ायाम का इस कोरोना माहमारी से बचाओ के लिए सबसे बड़ा योगदान है सर उसके बारे में कि किस तरीके से जैसे हर वर्ग विशेष के लिए अलग अलग योग और टाड़ायाम बताये गए हैं तो कुछ ऐसे बेसिक योग हों जो हर उस्ञार वर्ग करण साके जिसे वह स्फ्त हूं सके टेकि रेस्पाइडि एक्सराइज का बहुत महत्वर्ण और Stellar में नेकर हो यह जो भी कर रोग स्वाड़ेडिस संबंदीत एक्सराइज करते हो तो वो चिस्टेमैय्ट अफ्य इनको mixing करने के चंपता बढ़ाता है, बलड में mixing करने के चंपता बढ़ाता है, बहुत सारे एक्टिविटी करता है, जिससे आपकी आपके लंग के अंदर होने वाली प्राब्लम, चुकि यह सबसे बहरा आटेक इसका करोना वाइरस के लंग पर होता है, लंग के संबंदी आप एक्सराइज करते हो, इस बेनेटीजियल अब ओडी के किसी एक्सराइज करते हो, फिटनेस को प्रोग्राम को थोड़ा सा आच्छा रखते हो, तो आपको बहुत अच्छा असर करेगा, इसलिए फिटनेस के साथ यह साथी पॉइंट को ध्यां रखते हो, तो काफी फायदा करेगा, बहुत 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 शुक्रिया साथ, तमाम एशियों पर हमसे बात करने के लैप बहुत धन्यवाद, थैंक्यू, आप लोग को धन्यवाद, आप लोग अभी धन्यवाद, और कोरोना काल में अपनी आदत सबसे बड़ी प्राब्लम है, जिम्मेदार नागरिक होने के नाते, उन्होंने हम सभी से आगरा किया है, कि चेन और जो साइकिल है, वो आएगी, लेकिन उससे हमें अपने आपको बचाना है, समाज को बचाना है, और हमने और हमारी प्रभास आच्छी तीम ने हमेशा से य कोशिश किये, कि आप मास्क लगाएं, समाजी गूरी का पालन करें, और जो भी करोना गाइड आए उसको फालो करें, गोरब को से प्रभातिवारे, प्रभास आप झाल्ते अ को से एंप को बचाना है, समाजी ने हमेशा डिलाक है, और हम्हाएं, प्र्भास आप मास्की अया hebben, झालका है, समाजी ने उसक्से आपको बचके हाइड ऊ gonna आपको से भी क मैं हमेशरोने चाहले लड़ा झालका है